हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सिक्स। और चैप्टर नंबर सिक्स आज क्या है? एयर एंड वाटर। तो एयर एंड वाटर के बारे में पढ़ना है। चलिए टेस्ट स्किल में पढ़ेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। पहला है property of air and water, importance of air and water, forms of air and water, ठीक है, uses of air and water, sources of water. चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू शुरू करेंगे air is all around us, यानी कि हवा जो है हमारे चारों तरफ है। We can not see it, हम उसे देख नहीं सकते, but it can feel it, बस हम उसे फील कर सकते हैं। Moving air is called wind, moving air को हम क्या कहते हैं? विंड कहते हैं। Wind help us to dry clothes, move sail boats, spread seeds and new places. देखिए विंड का काम क्या क्या है, विंड के सहायता से हम अपने कपड़ों को सुखा सकते हैं। वो सेल जो बोट्स होती हैं वो भी आपकी तैरती हैं विंड की वजह से, ठीक है। फिर है स्प्रेड सीड्स, यानी कि ये सीड्स को भी स्प्रेड करती हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे उड़ा के ले जाती हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे पढ़ते हैं प्रॉपर्टी ऑफ एयर। एयर की क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, आइए पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए एयर की जो प्रॉपर्टी है, air fills up space, air क्या करता है, जगह को घेरता है, बिल्कुल ठीक बात है। Air is all around us, air जो होता है हमारे चारों तरफ है। Even an empty glasses actually filled with water, और साथ ही साथ जो खाली ग्लास होता है उसमें भी आपकी हवा यानी कि एयर भरी होती है। फिर है second number, air gives shape to the things. Air क्या करता है, किसी भी चीज़ को शेप देता है, ठीक है ना, उसको आकार देता है। जैसे आप बैलून फुलाते हैं ना, तो बैलून जिस शेप का होता है उस शेप में आपका आ जाता है, ठीक है ना, ठीक है ना। तो एयर ही तो उसको शेप दे रहा है अंदर से, ठीक। अब आते हैं थर्ड पे, all living things need air to breathe, यानी कि जितने भी लिविंग थिंग्स हैं, जितने लोग जिंदा हैं इस धरती पे, उन्हें क्या चाहिए, एयर यानी कि हवा चाहिए, और हवा में क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है। फिर है you can feel air going out from your nose and going inside your nose, और आप फील भी कर सकते हैं हवा को कैसे, वो आपके आँखों नाकों के अंदर जाती है और नाकों के बाहर से भी आती है, ठीक है। चलिए एयर नीडेड फॉर बर्निंग, और देखिए जब भी कहीं पे आग लगती है तो उसके लिए हवा बहुत ही ज़रूरी है, यानी कि ऑक्सीजन गैस बहुत ज़रूरी है। बिना ऑक्सीजन गैस के कभी भी कहीं पे भी आग नहीं लग सकती, ठीक। चलिए in villages womens keeping fanning air while cooking to keep fire burning in chulhas. देखिए जैसे आप देखते हैं ना कहीं कहीं पे, अगर आप ढाबे पे कभी गए होंगे तो ढाबे पे आप देखते हैं कि जहाँ पे उनकी भट्टी रहती है, जहाँ पे वो लोग खाना बनाते हैं, चाय बनाते हैं, तो आप देखते हैं कि वहाँ पे वो लोग एक फ़ैन लगाए रहते हैं। फ़ैन क्या करता है, यहाँ पे हवा मारता है, और हवा मारने से क्या होता है, आग और अच्छी तरीके से जलती है, ठीक है। चलिए तो इसका यही मतलब था। एयर हैज़ वेट, देखिए हवा जो होता है, हवा में वेट भी होता है, ठीक है, ठीक है ना। जैसे जो फुटबॉल है अगर वो भरा हुआ है, ठीक है, उसमें हवा भरी हुई है तो उसका वेट कुछ और होगा, और हवा नहीं भरी हुई तो उसका वेट कुछ और होगा, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। अब देखिए डिफरेंट फॉर्म एयर के तीन फॉर्म होते हैं। पहला कौन कौन सा है, विंड। तो मूविंग एयर को हम क्या कहते हैं, विंड कहते हैं, ठीक है ना।
चलिए अब आते हैं ब्रीज पे। ब्रीज क्या होता है? Slow moving wind is called breeze, यानी कि जब हवा बहुत ही स्लो चलती है तो उसे हम कहते हैं ब्रीज। स्टॉर्म क्या होता है? Very fast moving wind that mostly comes with rain, thunder and lightning is called storm. देखिए जब हवा बहुत ही तेज़ चलती है, लाइटनिंग होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? स्टॉर्म कहते हैं, ठीक है ना। अब वाटर पे आते हैं। All living things need water to survive, यानी कि जितने भी लोग जीवित हैं इस धरती पे, लिविंग थिंग्स हैं, उन्हें पानी की ज़रूरत होती है सर्वाइव करने के लिए। Pure water is tasteless, odourless and colourless. जो प्योर वाटर होता है उसका ना तो कोई टेस्ट होता है, ना तो उसका कोई महक होता है, और साथ ही साथ वो कलरलेस होता है। Water exist as ice, water and vapour. और पानी तीन पा-, तीन चीज़ों में पाया जाता है, आइस में, आइस के फॉर्म में पाया जाता है, वाटर के फॉर्म में पाया जाता है, और साथ ही साथ वेपर यानी कि भाप के फॉर्म में भी पाया जाता है। Rain water fills river, lake and ponds. और रेन वाटर क्या करता है, यानी कि जब बारिश होती है तो क्या करता है, जो, जो हमारी ज़मीन है, जो हमारी धरती है, ठीक है, उस पर क्या करता है, ये रिवर्स में पानी भरता है, हमारी झीलों में पानी भरता है, और साथ ही साथ हमारे तालाबों में भी ये पानी भरता है। फिर है water can be stored in dams, wells. और देखिए पानी और कहाँ कहाँ पे स्टोर होता है, डैम्स यानी कि जो बांध बनाए जाते हैं, ठीक है, और जो कुएँ होते हैं उनमें भी पानी होता है, स्टोर होता है। We should not use, we should not waste water, यानी कि हमें पानी को ख़राब नहीं करना चाहिए क्योंकि पानी बहुत ही ज़्यादा कम है पीने के लिए, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे शुरू करते हैं। यहाँ पे यूजेस ऑफ वाटर, देखिए कुकिंग फूड, खाना बनाने में वाटर का यूज़ होता है, बर्तन को साफ़ करने में यूज़ होता है, ठीक है, कपड़े धुलने में यूज़ होता है, नहाने में यूज़ होता है, साथ ही साथ हम पानी पीते ही हैं, ठीक है, और आग को बुझाने में भी वो पानी का यूज़ होता है, और भी बहुत सारे यूज़ हैं पानी के, वाटर के, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पे इतनी चीज़ें आपने समझ ली हैं, अब क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है, ठीक है ना, वो है प्रैक्टिस क्वेश्चन। और यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, ये बैलून है और यहाँ पे, अ, ये स्विमिंग ट्यूब है आपका, तो इसके अंदर क्या भरा हुआ है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है, फील्ड विथ, यानी कि क्या भरा होता है। आप सभी को पता है इसके अंदर क्या भरा होता है, इसके अंदर भरा होता है आपका एयर यानी कि हवा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B air. Second number है is an underground source of water, ठीक है। अंडरग्राउंड का मतलब ये होता है धरती जो ज़मीन है हमारी, ज़मीन के नीचे पानी कहाँ पे स्टोर होता है, तो आप जानते हैं कुआं, कुआँ में आप देखें कुआँ गहरा होता है, ठीक है, नीचे की तरफ, ठीक है, तो वहाँ पे पानी स्टोर होता है, उसे हम कहते हैं अंडरग्राउंड वाटर, तो ये हो जाता है आपका वेल, ठीक। अगर आपके घरों में नल लगा हुआ है, ठीक है ना, तो नल से जो पानी आता है उसमें जो पानी आता है वो भी आपका पानी कैसा है, अंडरग्राउंड वाटर है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए, which of the following can be done with the help of air, यानी कि इनमें से हम कौन सा काम एयर के माध्यम से कर सकते हैं। पहला लिखे हैं ब्लोइंग अ बैलून, बैलून को फुलाने में, बर्निंग वुड यानी कि लकड़ी को जलाने में, ड्राइंग विथ क्लॉथ यानी कि जो गीले कपड़े हैं उनको सुखाने में, बिल्कुल ठीक बात है। तो तीनों के लिए यूज़ होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, all of these. Question number four, select the option which show the air moving moves things. ठीक है, तो आप कौन से ऑप्शन से आपको पता चलेगा कि हवा की वजह से ये चीज़ें मूव होती हैं, तो आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, ये जो कपड़े हैं ये देखिए उड़ रहे हैं, हवा की वजह से आगे पीछे ये मूव हो रहे हैं। ठीक है, चलिए अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है, ये एक्स क्या है। देखिए पानी गर्म होता है तो पानी गर्म होता है तो आप देखते हैं कि यहाँ से भाप निकलती है, ठीक है ना। तो ये भाप क्या है, वो स्टीम है। स्टीम को हम क्या कहते हैं, भाप कहते हैं। ठीक है, ये पूछा गया था कि ये क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे अनस्क्रेम्बल वर्ड दे रखा है, यहाँ पे हमें बताना है कि सोर्स ऑफ वाटर। पहले तो इसको ठीक करना है, तो हम ठीक करेंगे तो ये बनेगा smoke, S M O K E smoke, ठीक है ना, स्मोक। और ये आपका क्या बनेगा, D U S T dust. ये आपका बनेगा मग, और ये आपका बनेगा hand pump, hand P U M P pump. तो देखिए आपको पता है कि पानी कहाँ से मिलेगा, तो आपको पता है हैंड पंप से पानी मिलेगा। ठीक है, तो ये आपको बताना था वाटर का सोर्स क्या है, तो हैंड पंप ही वाटर का सोर्स है क्योंकि यहाँ से हमें पानी मिलता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, वी नीड वाटर टू, पानी हमें किस लिए ज़रूरी है, तो हमें खाना बनाने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं एट पे। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, देखिए यहाँ पे करेक्ट मैच हमें करना है, आइए करना शुरू करते हैं। यहाँ पे लिखा है एयर, ठीक है, तो एयर को हम किससे लगाएंगे, एयर को हम लगाएंगे एयर टेक्स अप। पहले देखिए इसका ऑप्शन सही होगा वो फ़ोन नंबर होगा, क्यों, क्योंकि एयर जो है ऑल अराउंड अस, यानी कि हमारे चारों तरफ है। ठीक है, फिर विंड, विंड का क्या होता है, मूविंग एयर को हम विंड कहते हैं, तो यहाँ हो जाएगा option number A. Blown up balloon, यानी कि जब बैलून आपका फूलता है तो उसे हम क्या कहते हैं, एयर टेक्स अप स्पेस, तो यहाँ लिखेंगे ऑप्शन नंबर टू। फिर थर्ड स्टॉर्म, स्टॉर्म को क्या बोलेंगे, फास्ट एंड स्ट्रॉन्ग विंड को हम बोलते हैं स्टॉर्म, तो हो जाएगा थ्री, तो फोर वन टू थ्री इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। Savitri is mopping the floor, which of the following would help her in better and faster cleaning. देखिए अगर मान लीजिए सावित्री पोछा लगा रही है, ठीक है ना, फ्लोर पे, तो सबसे बढ़िया मेथड क्या होगा उसको अच्छा और थोड़ा जल्दी क्लीन हो जाए उसके लिए क्या होगा, तो इसके लिए होगा वेट मॉप, यानी कि आपको मॉप तो करना है साथ ही साथ मूविंग एयर, यानी कि देखिए जब आपके घरों में पोछा लगता है तो आप देखते हैं कि फ़ैन चला दिया जाता है, तो फ़ैन चलाने से क्या होता है, हवा मूव होती है, एयर मूव होती है और वो जो मॉप जहाँ पे लगा रहता है वो जल्दी सूख जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे फास्ट करने के लिए हम लगाएंगे ऑप्शन नंबर डी पे।
चलिए question number ten, which of these words rhymes with the term which means a small pool of water on the ground, ठीक है ना। देखिए क्लू, जैसे बॉन्ड का पॉन्ड होता है, ठीक है ना, तो ब्रिंग का क्या होगा, स्प्रिंग होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमें पूल से रिलेटेड बनाना है, ठीक है ना। ब्रिंग का स्प्रिंग, कडल का क्या होगा, puddle, P U double D L E puddle, ठीक है, P U double D L E, cuddle का पडल, तो पडल यही सही होगा इसका ऑप्शन नंबर बी। क्यों? क्योंकि पडल का मतलब होता है पोखरा। देखिए ये गांव का शब्द है पोखरा, ठीक है ना, पोखरा या हिंदी में गढ़ही कहते हैं, ठीक है। गढ़ही का मतलब क्या होता है, एक छोटी सी जगह होती है जिसमें पानी स्टोर रहता है, ठीक है ना, तो उसी को कहते हैं पोखरा, ताल, ठीक है ना, गढ़ही कहते हैं। तो ये गांव के भाषा है, लेकिन अगर आप इंग्लिश में जानते हैं तो आप पडल जानिए, P U double D L E. आप नेट पे सर्च कर लीजिए P U double D L E puddle, ठीक है, आपको पता चल जाएगा क्या होता है। Eleven number question, which of the following not a use of water, ठीक है, तो हम कहाँ पे पानी का यूज़ नहीं करते। Water use in water parks for amusement, ठीक है, बिल्कुल ठीक है ये। Water is use for putting out fire, ठीक है, आग को बुझाने के लिए यूज़ करते हैं। Water is needed to dry wet floor, देखिए अगर आपको सूखा करना है तो आप पानी तो उस पर डालेंगे नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये आपका इनकरेक्ट दे रखा है। Question number twelve, activity needs water, यहाँ पे पी की जगह पे हमें ऐसा कोई चीज़ रखना है कि जिसमें हवा की भी ज़रूरत हो और साथ ही साथ वाटर की भी ज़रूरत हो, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा मूविंग सेल बोट, ठीक है ना। देखिए नाव तैरने के लिए पानी की ज़रूरत है, ठीक है ना, साथ ही साथ इसको हवा की भी ज़रूरत होती है आगे मूव करने के लिए, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया, थर्टीन पे आते हैं। थर्टीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है, आपको बताना है कि जो वाटर बॉडीज़ हैं यहाँ पे उनके साइज़ को डिक्रीजिंग ऑर्डर मिलेगा। तो देखिए सबसे बड़ा इस धरती पे क्या होता है, ओशियन, ठीक है ना, तो पहला ओशियन, उससे बड़ा क्या होता है, लेक होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री, और इससे बड़ा होता है पॉन्ड, और सबसे छोटा जो होता है, ठीक है ना, ले देखिए पहले नंबर पे ओशियन, फिर लेक, मतलब कि ओशियन सबसे बड़ा है, फिर उससे छोटा लेक होता है, उससे छोटा पॉन्ड होता है, सबसे छोटा आपका क्या होता है, पडल होता है। तो ये हो जाएगा आपका फोर नंबर पे, तो क्या बनेगा आपका वन थ्री टू फोर, ठीक है ना, वन थ्री टू फोर, क्योंकि देखिए थ्री नंबर पे आपका क्या लिखा हुआ है, देखिए इसको भैया ऐसे समझिए, देखिए पहले नंबर पे ओशियन होगा, ठीक, दूसरे नंबर पे लेक होगा, ठीक है, तो दूसरे नंबर पे लिखा क्या है आपका लेक, तो पहले पे वन, दूसरे पे थ्री, फिर उससे छोटा क्या होता है पॉन्ड, तो पॉन्ड का है टू और पडल का है फोर, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमें बताना है कि करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। देखिए एक गुब्बारा है, इसको हम फुला रहे हैं और फुलाते फुलाते ये फूट गया, ठीक है, तो क्या हुआ, ठीक। It so that air give shape to thing, ये देखिए यहाँ पे पचका हुआ था, यहाँ पे हवा भर दी, इसने इसको शेप दे दिया, इस तरीके का शेप दे दिया, ठीक। It so the air occupies space, देखिए हवा इसके अंदर है, ऑक्यूपाई का मतलब क्या है, जगह घेर ली, बिल्कुल ठीक है। अब है third number, it so all the moving exert pressure, देखिए अब प्रेशर बहुत ज़्यादा अंदर हो गया हवा का, तो क्या हुआ, ये गुब्बारा फट गया। तो यहाँ पे तीनों सही है, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि देखिए हवा क्या करता है, शेप भी देता है, जगह भी घेरता है और साथ ही साथ प्रेशर भी एग्जर्ट करता है। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन सही है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। फिफ्टीन पे आते हैं, यहाँ पे आपको ये बताना है कि क्या कह रहा है, किस फिगर से क्या देखिए ये हल्का है इसलिए ऊपर हो गया है और ये भारी है इसलिए नीचे हो गया, और साथ ही साथ ये क्यों भारी है, क्योंकि यही गुब्बारे में आपकी हवा भर दी गई और आपको पता है कि हवा में क्या होता है, वेट होता है, ठीक, इसीलिए जो वाई है वो हैवियर है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Question number sixteen पे आते हैं। देखिए अचीवर सेक्शन के क्वेश्चन है, यहाँ पे रिचा एक एक्टिविटी करती है, यहाँ पे ये क्या करती है कि एक खाली बॉटल रहता है, सॉरी एक खाली आपका ग्लास रहता है, इस ग्लास को ये यहाँ पे इस टब में उल्टा करके डालती है, थोड़ा सा टिल्ट करती है तो यहाँ पे बबल्स निकलते हैं। तो ये बबल्स क्या हैं, ये बबल्स दोस्तों आपके एयर हैं, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि इस एक्टिविटी में क्या बताया गया, तो they empty glass filled with air, इसने एक खाली ग्लास को क्या किया, देखिए जो खाली ग्लास होता है उसमें हवा भरे रहेगी, ठीक है, तो हवा भरी थी। अब दूसरा number, water displace air in the glass, तो वाटर क्या करता है, हवा को बाहर निकालता है और उसकी जगह वो ले लेता है, इसलिए बबल्स निकलते हैं, ठीक है। फिर air present in the glass comes out of the water in the form of bubbles, तो देखिए एयर जो है वो ग्लास से जब बाहर आता है, ठीक है ना, वाटर में, तो बबल्स के फॉर्म में बाहर आता है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे भी ये भी तीनों के तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number D, all of these, ठीक है ना। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे आपको ये बताना है name one of the three things make air dirty, cross word यहाँ पे हमें भरना है। तो चलिए हम भरना शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट नंबर पे ये क्या है, ठीक है ना, फर्स्ट नंबर आपका किससे रिलेटेड है, तो ये है डस्ट से रिलेटेड, तो यहाँ पे लिखेंगे डी यू एस टी, ठीक है ना, डस्ट। सेकेंड नंबर क्या है, सेकेंड नंबर आप देखिए ये बनेगा smoke, S M O K E, smoke. तो स्मोक देखिए आपका यहाँ ट्रक से निकल रहा है, ठीक है। तो सेकंड वाले को हम मैच करेंगे किससे, ट्रक से, और डस्ट आपका कहाँ पे है, यहाँ पे है, और जम्प्स आपके कहाँ पे हैं, ये हम जब खांसते हैं, ठीक है, तो हम जम्प्स बाहर आते हैं। तो पहले का किससे मैच हो रहा है, सी से, ठीक है, सेकंड का किससे मैच हो रहा है, बी से, और थ्री का मैच हो रहा है ए से, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन पे।
एटीन नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है? क्वेश्चन ये कह रहा है कि वेट क्लॉथ्स यानी कि गीले कपड़े आपके टंगे हुए हैं, ठीक है ना। तो आ, सबसे कम टाइम कब लगेगा? जब आपका कपड़ा जल्दी सूख जाएगा। तो देखिए टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा, मौसम जितना गर्म होगा, आपके कपड़े जल्दी ही सूख जाएंगे, ठीक है। देखिए ऐसा क्यों होता है? देखिए गर्मियों में आपका टेम्परेचर ज़्यादा रहता है तो आपका कपड़ा जल्दी सूख जाता है, ठीक है। ठंडियों में टेम्परेचर कम रहता है तो आपका कपड़ा लेट में सूखता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कह रहे हैं, इसमें इनकरेक्ट मैच क्या है, यानी कि गलत क्या है। देखिए एयर कंपोनेंट है ऑक्सीजन, बिल्कुल ठीक बात है। प्लांट ऑक्सीजन जो मिलता प्लांट से मिलता है, ये इसका सोर्स है, बिल्कुल ठीक है। इसका इफेक्ट या रोल क्या है? It's in needed for burning things. देखिए ऑक्सीजन का यूज़ मैंने अभी आपको बताया था कि कोई भी चीज़ जलती है, बर्न होती है, तो उसके लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है। तो ये पहला ऑप्शन आपका सही दे रखा है। सेकंड पे आते हैं। सेकंड नंबर लिखा है एयर कंपोनेंट है जम्स, बिल्कुल ठीक है। अब इसका सोर्स सनलाइट है? नहीं, इसका सोर्स सनलाइट नहीं है, जम्स आपका सनलाइट से नहीं निकलता है, ठीक है ना। फिर तो यहाँ पे जो गलत ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। ये जो सनलाइट है ये सोर्स ऑफ लाइट है, ना कि आपका सोर्स ऑफ जम्स है। तो इसका गलत ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर बी। ट्वेंटी पे आते हैं। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं? We all need dash to live, clean water should not be dash, plant need to water to, loss of water can be. तो इसका आंसर देखिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। सबसे पहले वी नीड, हमें जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए? वाटर चाहिए, तो यहाँ पे वाटर लिखेंगे। Clean water should not be wasted, यानी कि साफ पानी को हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। प्लांट्स को पानी की आवश्यकता होती है, क्यों? ग्रो होने के लिए, यानी कि बड़े होने के लिए, ठीक है। फिर loss of water can cause a plant to, अगर पानी की कमी हो जाती है तो पौधे क्या हो जाते हैं? विल्ट। विल्ट का मतलब क्या हो जाता है? मुरझा जाते हैं। क्या हो जाते हैं? मुरझा जाते हैं, ठीक है ना, मुरझा जाते हैं पौधे, ठीक। चलिए तो आपने इतना पढ़ लिया। अब यहाँ पे दोस्तों इसका आंसर था सी। और अगर आपको वीडियो देखने में मज़ा आया तो आप कमेंट में लिख के बताइए कि हाँ सर वीडियो देखने में मज़ा आया। साथ ही साथ ये मेरा गूगल पे नंबर है, अगर आप कुछ पैसे पे करना चाहते हो तो इस नंबर पर कर सकते हैं, नहीं करना चाहते कोई बात नहीं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।